असलाम आलेकुम नमस्कार एक ऐसा ही दिल दहलात देने वाला वीडियो आया है चुकि इस वीडियो में कब्रिस्तान के अंदर कब्रिस्तान के अंदर सांप निकल चुका है और इतना ही बड़ा कोब्रा है सबसे पहले आप लोग वीडियो देखिए यह वीडियो कहां का है यह हमें नहीं मालूम लेकिन वीडियो को देख के आप हमें जरूर कॉमेंट करें यह वीडियो कहां का हो तका है एक रेस्क्यूवर कब्रिस्तान के अंदर जा रहा है और ठीक कब्र के पास एक गाच है उस गाच का खोडर में एक बड़ा सा कोब्रा निकल चुका है साथियों ऐसे तो साप का पसंदिदा जगव बील है लेकिन बील तो बील ही होता है चुकी एक महिला के कान में घुश गया साप और वो भी कौन सा साप है ये भी हमें नहीं मालूं ये वीडियो पता नहीं कहां से आया है और आप देख रहे हैं औरना मेंटल स्नैक सबसे सुन्दर इसको अगर इस तरह दिखलाया जाए तो कहीं न कहीं ये भी बील समझ कर कान में समा जाएगा उसी तरह ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इस महिला का इस महिला के कान के अंदर सांप पुश चुका है और ये वीडियो विदेश से आया हुआ है फौरं से सांप पुरे सरीर को अंदर की और गुशा चुका है और सिर्फ मुह निकला हुआ है और डॉक्टर कहीं न कहीं चुंटा का इस्तिमाल करके उसे बाहर खिंचना चाह रहे हैं आप लोग कॉमेंट्स में जरूर हमें बताएं ये वीडियो कहां का है और हमें देखने से ऐसा लग रहा है कि ये कहीं न कहीं धामन का बच्चा है और आप लोग क्या कॉमेंट करते हैं ये भी देखना है हमें चुकि आप से हम कुछ सीखेंगे और कुछ हम आपको सिखाएंगे और हमारे हाथ में भारत का सबसे सुन्दर सांप जिसे हम तच्छक नाग जो हलका विसैला होता है औरनामेंटल स्नेक जो हलका विसैला होता है कहीं कहीं से उदेनाग के नाम से भी जाना जाता है बहुत ही सुन्दर सांप है जो सेमी भेनेमस है साथियो इस तरह का अगर वीडियो अगर आप कुछ चाहिए तो हमारे वाट्स अप में भेजा करें 9333320555 पर संपर कर है और इस तरह का वीडियो अगर आपके पास कहीं हो तो आप हमें भेजें ताकि ये वीडियो के माइधम से लोगों के अंदर एक जागरुपता फैलाएं सांप बचाईए परियावरन बचा रहेगा जैहिन जैभारत और गर्ब से कहेंगे बंदे मातरम बंदे मातरम